Hello guys, this is Yogis from English Guruji Channel और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं Time से संबंधित वाग की वीडियो लेक्चर 4 एक सीरीज चल रही थी जिसमें हमने Time से Related Sentence बताए थे आपको उस वीडियो लेक्चर का ये वीडियो लेक्चर 4 है अगर आपने इस से पहले के वीडियो लेक्चर नहीं देखे हैं तो उन सभी के लिंक आपको इस वीडियो के Description Box में मिल जाएंगे आप चाहें तो वहाँ जाकर उन्हें देख सकते हैं इन सभी सेंटेंसों में टाइम सब्द का बार बार यूज किया गया है और आपको तो पताएए कि टाइम कितना important है हम सभी के लिए आईए बिना किसी देर किये सुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो लेक्चर की सबसे पहला सेंटेंस देखे कौन सा है suppose कीज़े कि आप अपने एक friend से मिलते हैं आप meeting end करते हैं उससे और वो आपको जाते वक्त कहता है कि कल समय पर आना या फिर वो कहता है समय पर आना इस तरह से आपको कहता है तो इसको आप बनाते हैं आप कहते हैं be on time इसी तरह से अगला सेंटेंस देखिए आप पहुँच जाते हैं आप इस तरह से कहते हैं मैं समय पर आ गया इसको आप बनाते हैं I am on time I am on time next मैं समय पर आउंगा इसको आप बनाते हैं I will be on time I will be on time next sentence देखिए आप बिलकुल समय पर आए हो मैं जाने ही वाला था Suppose कि आप निकलने वाले हैं घर से तो आप कहते हैं इस तरह से आप बिल्कुल समय पर आए हो मैं जाने ही वाला था इसको आप बनाते हैं You are just in time I would have left in another minute यहाँ पर देखिए एक important point जो would have है न यह contraction है वुडव का W-O-U-L-D अफ़स्टोफिक V-E इस तरह से हम इसको लिखते हैं और इसको हम pronounce करते हैं यानि उच्चारन करते हैं वुडव ठीक है, contraction क्या होता है जब दो सब्दों को या दो से अधिक सब्दों को हम जोड़ देते हैं आपस में, मिला देते हैं उसके बाद एक सब्द बनता है ना उसको हम कहते हैं, contraction तो इस sentence को आप contraction के through बनाएंगे तो आप कह सकते हैं, you are just in time I would have left in another minute यहां पर देखें, would have को हमने जोड़ दिया अगला sentence देखें, मेरे पास समय नहीं है इस तरह से आप कहते हैं I do not have time और इसी sentence को, अगर आप contract करके कहेंगे तो कैसे कहेंगे, आप कहते हैं I don't have time यहां पर देखें, जो do not है इसको हम contract करते हैं तो यह बनता है don't इसलिए तो हमने कहा, I don't have time अगला sentence देखें हमारे पास ज़्यादा समय नहीं है इसको आप बनाते हैं, we do not have much time और देखें, इसी sentence को अगर आप फिर से contract करते हैं तो किस तरह से बोलते हैं आप इसको बनाते हैं, we don't have much time यहां पर फिर से आपने do not को contract करा और यह बनता है don't अगला sentence देखें, मैं सिर्फ तुम्हें 5 मिनट का समय देता हूं इस तरह से आपको कई वार कहने की जरुवत होती है न तो इसको आप बनाते हैं, I will give you only 5 minutes grace I will give you only 5 minutes grace Next, मुझे थोड़ा और वक्त चाहिए आप कहते हैं, मुझे थोड़ा और वक्त चाहिए Which means, I want some more time I want some more time अगला, समय से पहले और किसमत से ज़्यादा ना किसी को मिला है, ना मिलेगा इसको आप बनाते हैं, before time and more than destiny no one has got it and no one will either get it यहाँ पर देखिए destiny D-E-S-T-I-N-Y इसके बदले आप luck का भी यूज कर सकते हैं आप इसको बनाते हैं, before time and more than luck no one has got it and no one will either get it which means, समय से पहले और किसमत से ज़्यादा ना किसी को मिला है, ना मिलेगा तो guys, यह थे आज के 10 interesting time से related sentence I hope कि यह video lecture आप सभी को पसंद आया होगा अगर यह video पसंद आया तो इसको like करिए और अगर आप इस channel के लिए नए हैं तो इसको subscribe कर लीजिए ताकि जब भी कोई video upload हो उसका notification आपको मिल पाए और एक भी video lecture आप miss न कर पाएं मिलते हैं अगले video lecture में तब तक के लिए good bye